श्री गनेशाय नमाहा, नमस्कार दोस्तो, दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर आधरित है, चंदरमा का हमारी दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है, क्यूकि चंदरमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं, जैसे चंदरमा एक जैसा नहीं होता, हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता, तो आईए देखते हैं इस दिन चंदरमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं, दोस्तो इस दिन चंदरमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले हैं, जी हाँ इस दिन चंदरमा आ आपके अंदर देखने वाला होगा इस दिन खास करके स्त्री और आपके ससुराल पक्ष से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय मे आप अपँ जन्मभूनी से और विदेश से दोनों और से दन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थिक सिदी कापी मजबूत रहेगी इस समय में आपको धन कमाने के नए और जरैबी मिल सकते है अगर आप बिजनेस करते है और वो बिजनेस पार्टनरीप में है तो वहा भी आपको अच्छा लाब मिल सकता है, इस समय में आप कलाके चेत्र में अच्छा प्रदर्शन करोगे, जोतिस विद्या अध्धात्म जैसी चीदों में आपकी रुचीज ज़्यादा होगी, इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी, और आपकी बुद्धी तीव्रग काफी अच्छा रहेगा मोज मस्ती भरा प्रसन नताव आनन से भरा दिन रहेगा ग्रानक्षत्र आपको आज पूरा सहयोग करेंगे तो आपके प्रेम जीवन में आगे बढ़ने के लिए नए कदम आगे बढ़ाने के लिए पूरानी तकरार मिटाने के लिए और नए अगर स्टूडंस की बात करें तो स्टूडंस इस समय में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे आपके लिए समय बहतरीन रहेगा अच्छी रहेगी ये समय जम कर पढ़ाई करने का है अच्छे समय का पूरा लाब जरूर उठाए अपने टार्गेट सेट करें और उस और प प्रेशानिया नहीं रहेगी अच्छे स्वास्ते के लिए अच्छा रूटीन बनाए और उस पर चले ताकि आप हमेशा फिट रहे सके अपने स्वास्ते के अनुसार अच्छा डायट प्लान बनाए और उसे अच्छे से निभाए योगा करे प्रानयाम करे सुबह टहलने लेकिन कभी कभी हमारी personal कुंडली में बाकी ग्रहों की position कुछ इस तरह होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशिफल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा